हेलो, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का वीडियो एक खट्टा मीठा फल है। आइए जानते हैं आज के टॉपिक के बारे में। टॉपिक है orange यानी संतरा। आइए जानते हैं santre का साइंटिफिक नाम क्या है, इसे खाने के फ़ायदे, ज़्यादा खाने के नुकसान क्या क्या हैं। जानते हैं कि कौन कौन से पोषक तत्व और vitamins पाए जाते हैं। चलिए video शुरू करते हैं। संतरा एक लोकप्रिय फल है जिसका सेवन दुनिया भर में किया जाता है। खाने के अलावा संतरा चिकित्सा क्षेत्र में भी एक अलग पहचान रखता है। एक्सपर्ट के अनुसार व्यक्ति को दिन में एक या दो संतरे से ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। आइए जानते हैं santre का वैज्ञानिक नाम क्या है। santre का वैज्ञानिक नाम है सिट्रस। santre की एक सौ बयासी किस्में होती हैं। उत्तर प्रदेश के ज़िले में किन्नू सबसे ज़्यादा मात्रा में उगाया जाता है। कर्नाटक में कुर्ग किस्म सबसे बढ़िया मानी जाती है। santre का उत्पादन 80 परसेंट महाराष्ट्र में होता है। santre का स्वाद खट्टा और मीठा होता है। santre से शरीर को बहुत लाभ है। संतरा ना सिर्फ हमारे शरीर को हाइड्रेट करता है बल्कि हमारे इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करता है। खाली पेट संतरा खाना कैसा है? खाली पेट संतरा खाने से मेटाबॉलिज्म खराब हो जाता है, साथ ही इससे आपका पाचन भी बिगड़ सकता है, इसलिए हमें खाली पेट संतरा नहीं खाना चाहिए। आइए अब जानते हैं santre में मौजूद vitamin और पोषक तत्वों के बारे में। santre में vitamin C, vitamin B six, vitamin A, vitamin E, vitamin K और vitamin D पाए जाते हैं। Fat, calories, sodium, carbohydrates, fibre, sugar, protein, potassium, calcium, iron, magnesium, zinc, ये कुछ पोषक तत्व भी santre में पाए जाते हैं। santre में vitamin और nutrition भरपूर मात्रा में होता है। आइए जानते हैं संतरा खाने के फ़ायदों के बारे में। संतरा खाने के अनेक फ़ायदे हैं। संतरा पोषक तत्वों से भरपूर होता है। संतरा रोग प्रतिरक्षा प्रणाली हमारे शरीर को बीमार और कमज़ोर करने वाले बैक्टीरिया और वायरस से बचाती है। santre में vitamin C की मात्रा अधिक होती है जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है। संतरा हृदय स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा होता है। पोटेशियम और vitamin C हृदय स्वास्थ्य के लिए फ़ायदेमंद है। पोटेशियम के सेवन से उच्च रक्तचाप, हार्ट अटैक और स्ट्रोक के जोखिम को कम करता है, साथ ही कोलेस्ट्रॉल को भी नियंत्रित करता है। संतरा आंखों के लिए भी फ़ायदेमंद है। दरअसल संतरा vitamin C का अच्छा स्रोत होता है जो आंखों को स्वस्थ रखने के साथ मोतियाबिंद के जोखिम को कम करने में भी मदद करता है।
संतरे का जूस वज़न को नियंत्रित करने में अहम भूमिका निभा सकता है। यह फाइबर जैसे ज़रूरी पोषक तत्वों से समृद्ध होता है, जो मोटापा कम करने में भी सहायक होता है। इसके अलावा इसमें कैलोरी भी पाई जाती है। किडनी की पथरी के लिए संतरे का जूस बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसमें साइट्रिक होता है। प्रतिदिन संतरे का जूस एक गिलास पीने से पथरी की समस्या से बचा जा सकता है। संतरा फाइबर से भरपूर होता है। इसके अलावा संतरे में कई ज़रूरी पोषक तत्व मौजूद होते हैं। संतरे में फ्लेवोनोइड्स व पेक्टिन जैसे तत्व पाए जाते हैं, जो रक्तचाप को नियंत्रित करने में सहायक हो सकता है। संतरा कैंसर से भी लड़ने में सहायक होता है, क्योंकि संतरे में फाइबर होता है। इसके अलावा ये डायबिटीज़ की भी रोकथाम करता है और glycosylated haemoglobin H B A L C को कम कर सकता है, जो टाइप टू मधुमेह को बढ़ाने का प्रमुख कारण होता है। संतरे के तेल में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण मौजूद होते हैं, जो गठिया रोग को दूर करने में मदद कर सकते हैं। संतरे के तेल से की गई मालिश बहुत जल्द गठिया ठीक कर सकती है। आइए अब जानते हैं ज़्यादा मात्रा में संतरे का सेवन करने से क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। संतरे का बहुत ज़्यादा सेवन दांतों को सुरक्षा देने वाली एनामल परत को नुकसान पहुंचा सकता है, क्योंकि संतरे में एसिड की मात्रा अधिक होती है, जिसके कारण दांतों में एनामल में मौजूद कैल्शियम के साथ मिलकर रिएक्शन करते हैं और दांत धीरे-धीरे ख़राब हो जाते हैं। जिन लोगों में एसिडिटी, गैस, पेट संबंधी समस्या है तो संतरा का अधिक सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, क्योंकि इसमें एसिड और फाइबर होता है जो एसिड की मात्रा बढ़ा देता है। इसके अलावा हार्टबर्न की समस्या भी हो सकती है, इसलिए ज़्यादा सेवन ना करें। संतरे की तासीर खट्टी होने के साथ ठंडी होती है। ऐसे में किसी व्यक्ति को जोड़ों में दर्द, अर्थराइटिस आदि की समस्या होती है तो वह संभल कर संतरे का सेवन करें। संतरे का ज़्यादा सेवन आपकी समस्या को बढ़ा भी सकता है। उम्मीद है आज की वीडियो आपको हमारी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching my video.